सबसे सरल तरीका है ऑयस्टर मशरूम का। तो ऑयस्टर की ये जो तूड़ी पड़ी है, इसकी हम ये बैग भर देते हैं। इस बैग को भर कर के हमें 100 लीटर पानी लेते हैं, सवा सौ ग्राम फार्मोलिन लेते हैं, साढ़े सात ग्राम कार्बनडाजिम लेते हैं। उसको हम लोग 18 घंटे भिगो देते हैं। भीगने के बाद में तूड़ी का वज़न तीन गुना हो जाता है। तो इसमें स्पान है वो दो परसेंट के हिसाब से मिलाते हैं। तो जैसे 100 किलो तूड़ी गीली है तो उसमें हम लोग दो किलो स्पान मिलाते हैं। सोलह बाई अठारह की थैली लेते हैं, उस थैलियों के अंदर छेद होते हैं और उसमें थैलियों को हम भर कर के पंद्रह दिन तक हवादार, छायादार कैसे भी मकान में रख सकते हैं। और उसके बाद में जब उसमें वो बीज अंकुरित हो जाता है तो एक पिंड का आकार ले लेता है, तब हम थैली हटा देते हैं। तो करीबन 25 दिन के बाद में ऑयस्टर मशरूम आना चालू हो जाती है। ऑयस्टर मशरूम का आजकल ऑर्गेनिक का है तो हम लोग इसको तूड़ी को 12 घंटे भिगो करके आधे घंटे बॉईल करके भी आजकल हम लोग उगाते हैं। और मिल्की मशरूम का और ऑयस्टर मशरूम का सेम ही तरीका है उगाने का। खाली मिल्की है वो लहर में बिजाई की जाती है और उस पर भी केसिंग परत लगती है।